Hi guys, welcome to my new video. मैं हूं Akdeep from Utter Classes and guys इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं Reading comprehension के बारे में। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, चाहे वो आपका Ssc का एग्ज़ाम हो, चाहे वो BANKING का एग्ज़ाम हो, दोनों के नज़रिए से बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, राइट। सो गाइज जानते हैं इसके बारे में, ठीक है, क्योंकि इसमें आपको जानना है क्वेश्चंस किस टाइप के होते हैं या आपका किस तरह से आप बना सकते हो, स्ट्रेटजी क्या होना चाहिए, क्या टिप्स दे सकता हूँ, सबके बारे में बात करेंगे। क्वेश्चन किस तरह बनाना है, ठीक है, और कैसे आप इसको बेहतर कर सकते हो, प्रैक्टिस करके किस तरह आप इसको और बेहतर कर सकते हो ताकि आपका स्कोर जो है वो अच्छा आ पाए, स्कोर अच्छा कर पाओ, ठीक है। सो गाइज आपका जो सिंपल टर्म बोला जाए, आपका जो आरसी है, Reading comprehension है, इसके क्वेश्चंस के टाइप पहले समझ लेते हैं। सबसे पहला होता है main idea question. Main idea question मतलब आप समझ रहे हो आइडियाज, राइट। समझने की कोशिश करना होता है इसमें। इसमें आपको समझना होता है कि आपका जो दिया हुआ है, पैसेज दिया हुआ है, उसको समझ कर क्या उसका निकल रहा है, क्या निकल रहा है। अब ये भी सोचने की बात है, एनालिसिस करो या आपका पॉइंट ऑफ व्यू बताना है या मेन आइडिया क्या है या इसका कंक्लूजन क्या निकलेगा, इन सब चीज़ों के बारे में आपको बात करना है किसमें, मेन आइडिया क्वेश्चंस में। अब इसी में एक और आ जाता है गाइज, इसमें क्या आ जाता है, जैसे मान लीजिए कंप्लीट पैसेज बेस्ड क्वेश्चन भी होता है, मतलब सारा सारा क्वेश्चन जो हुआ आपका वो आपका पैसेज पे ही डिपेंड करेगा। आप पैसेज पढ़ोगे, आपका पूरा का पूरा क्वेश्चन जो है वो पैसेज पे ही होगा। तो क्या उसको बोल सकते हो आप, उसको बोल सकते हो फैक्ट बेस्ड, ठीक है, उसको आप बोल सकते हो फैक्ट बेस्ड। तो आपको जितने भी क्वेश्चंस होंगे उसके सारे के सारे आंसर आपको कहाँ मिल जाएंगे, आंसर जितने भी हैं सबके सब पैसेज में मिल जाएंगे। दूसरा हो जाता है आपका टोन। टोन का मतलब क्या है, ऑथर का पॉइंट ऑफ व्यू। मान लीजिए ऑथर का कोई भी कहीं से भी एक पैसेज लिया गया किसी ऑथर का, तो क्या पॉइंट ऑफ व्यू है उसके बारे में आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो उसको समझने के बाद ही आप दे सकते हो। या कभी-कभी होता है क्या आपका फैक्चुअल बेस्ड, जो मैंने अभी बात किया, फैक्ट बेस्ड होता है, ठीक है, फैक्ट्स रिलेटेड आपका पैसेज दिया रहेगा किसी एक टॉपिक पे और उसी टॉपिक से रिलेटेड आपका सारा क्वेश्चंस होगा और उसी के अकॉर्डिंग आपको आंसर्स करने हैं, ठीक है। और भी कुछ पॉइंट्स होते हैं, जैसे आपका हो गया समरी इन वन लाइन, एक ही लाइन में आपको समरी समझाना होता है, या ऑब्जेक्टिव ऑफ ऑथर, जैसा कि मैंने टोन के अकॉर्डिंग ही आप समझ जाओ, या स्टेटमेंट होते हैं जो ट्रू और फॉल्स दे देते हैं, ठीक है, इसके बारे में आप धीरे धीरे समझोगे, ठीक है। सो अब ये तो हो गया क्वेश्चंस टाइप की, इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं, राइट। टोन हो गया, समरी हो गया, या ऑब्जेक्टिव या टोन हो गया, राइट, या ट्रू और फॉल्स स्टेटमेंट हो गया, आपका पैसेज बेस्ड हो गया। पैसेज बेस्ड में आपका एक आइडिया बेस्ड भी हो सकता है और दूसरा फैक्चुअल बेस्ड क्वेश्चंस भी हो सकते हैं, ठीक है।
ये तो आपका हो गया कितने टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। अब अगर इसी में बोलूँगा टिप्स क्या होना चाहिए या स्ट्रेटजी क्या होना चाहिए इसको बनाते वक्त, राइट, तो उसके बारे में बात करते हैं, क्योंकि अगर ये सब आपका एकदम परफेक्ट है तो आप हंड्रेड परसेंट स्कोर कर सकते हो, ठीक है। सो, लेकिन सबसे पहले आपको जानना होगा कुछ चीज़ों के बारे में। सबसे पहला क्या है, टिप्स और स्ट्रेटजी की ही बात कर रहे हैं। पहला क्या है, आप देखो, पहला जो होता है क्वेश्चंस को देखना है, पैसेज को नहीं देखना है। किस में, वो भी बात करूंगा किस में देखना है। अगर आपका क्वेश्चंस क्या है, फैक्ट बेस्ड है, मतलब क्वेश्चंस देख लिए ना, आपको समझ में आ गया ये फैक्ट बेस्ड है, मतलब इसमें क्या है आपको, if they are fact based और आइडिया बेस्ड। तो पहला फैक्ट बेस्ड हुआ। फैक्ट बेस्ड क्या होता है guys, S S C, C G L, C H S L, C P O जो एग्जाम्स होते हैं उसमें आपका फैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। किससे, पैसेज से, ठीक है। फैक्ट बेस्ड आपका दिया रहता है ऑलरेडी, आपका पॉइंट्स जो हैं आपको वहाँ रहता है, बस देखना है और आंसर आंसर जो है लिखना है, ठीक है। लेकिन आपका Banking में जो होता है, अब गौर करने के बाद क्या है कि आपका जो ये आपका क्या बोलते हो फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन जो है, तो नाइन्टी प्लस परसेंट बोलूँ, नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा जो है Ssc में पूछे जाते हैं। किस टाइप के, फैक्ट बेस्ड, मतलब पैसेज देखो आंसर लिखो। लेकिन बैंक जो होता है, Banking एग्जाम्स जो होते हैं वो थोड़ा टफ हो जाता है। क्यों टफ हो जाता है? क्योंकि उसमें आपको ना समझ के लिखना है। समझ जाओ, कंप्रिहेंशन का रियल मीनिंग वहीं पता लगता है। कंप्रिहेंशन का मीनिंग होता है समझना, राइट। और आपका Banking का जितने भी एग्जाम्स होते हैं उसमें आपको समझना होता है, आइडिया बेस्ड क्वेश्चन होता है। कंप्लीटली पैसेज में आइडिया बेस्ड क्वेश्चंस होता है। किसमें, Banking में। बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना। आपका Ssc में फैक्ट बेस्ड होता है और आपका Banking में आइडिया बेस्ड, तो सोचना तो ज़्यादा पड़ेगा, समझ गए, सोचना पड़ेगा ज़्यादा किसमें, Banking वाले में, ठीक है। तो आप समझ गए, आपका हो गया पहला क्वेश्चन। देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि फैक्ट बेस्ड है या आपका आइडिया बेस्ड है। तो बेसिकली Ssc में आपका फैक्ट बेस्ड पूछा जाता है most of the time and banking में आइडिया बेस्ड, ठीक है। दूसरा क्या हो जाता है, फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन क्या है, तो कैसे बनाना है इसको भी समझ लेते हैं। Fact based question by chance अगर आपने देखा कि ये पैसेज पे ही डिपेंड कर रहा है और आंसर मिल जाए, आंसर बहुत ईजिली मिल जाएगा। सो आपका क्या करना है, क्वेश्चन पढ़ना है, ठीक है, और आंसर्स देखना है डायरेक्टली, क्या सुपरफिशियल व्यू से, मतलब एकदम एक नज़र घुमाया और आपको पॉइंट दिख जाएगा। अब पॉइंट कैसे दिखेगा वो भी तो जानना होना चाहिए। सो, जब आप क्वेश्चंस लिखोगे तो आपको कीवर्ड नोट करना है। क्या करना है, कीवर्ड। आपको नोट वहां पे एक पेपर दिया जाएगा, पेपर शीट रहेगा, उसमें आप क्या करो, कीवर्ड मार्क करो, ठीक है, कि इतने इतने कीवर्ड है, कीवर्ड्स को ढूंढो किस में, पैसेजेस में, फैक्ट बेस्ड में, ठीक है।
ये सिर्फ फैक्ट बेस्ड में आप कर सकते हो, लेकिन जब आपका आइडिया बेस्ड है तो आपको पैसेज को आराम से पढ़ना है, डीपली पढ़ना है, समझना है, एक ही बार पढ़ना है, क्योंकि एक ही बार पढ़ लोगे, अगर अच्छे से उसको डीपली पढ़ लोगे तो आप उसको एनालिसिस कर लिए, ठीक है, ऑथर का पॉइंट ऑफ व्यू समझ जाओगे, टोन समझ जाओगे, या उस पैसेज से मेन आइडिया क्या है, पैसेज का मेन आइडिया क्या है, क्या कहना चाह रहा है, या उसका कंक्लूजन क्या निकलेगा। ये सब पढ़ने के बाद आपके माइंड में क्या कंक्लूजन है, इन सब चीज़ों के बारे में आप अगर आप डीपली पढ़ोगे आइडिया बेस्ड में तो आप पूरी तरह से उसको अच्छे से किस में, Reading comprehension में स्कोर कर पाओगे। सो, क्या करना है, जब आपका फैक्ट बेस्ड है तो आपको क्वेश्चन पढ़ना है एंड आराम से सुपरफिशियल रीडिंग करना है, एक नज़र घुमाया, कीवर्ड आपको पता है, आपने आंसर ढूंढ लिया। बट अगर आपका आइडिया बेस्ड है तो सबसे पहले आपको पैसेज पढ़ना है डीपली एंड then analysis करने के बाद आपको पॉइंट ऑफ व्यू किसका, ऑथर का या टोन जो है वो पता लग जाएगा, मेन आइडिया पता लग जाएगा। फिर आपने जब पढ़ लिया पूरा, आपने डीपली रीड कर लिया, तो आपको कंक्लूजन भी समझ में आ जाएगा और इसी टाइप के रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे, और उसके बाद आप आराम से क्वेश्चंस करना, आंसर्स करना जो है स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। ये तो हो गया क्या आइडिया बेस्ड में सोच समझ कर, एक ही चीज़ मैं रिपीट कर रहा हूँ ताकि माइंड में रहे। अब क्या करना है, अगला हो जाता है कैसे किया जाए। ये तो हो गया क्वेश्चंस की बात, लेकिन कैसे अपने आप को एकदम इसके लिए ढाला जाए, इस एबिलिटी को कैसे बिल्ड किया जाए अपने अंदर। तो बेसिक सा है गाइज, न्यूज़पेपर पढ़ो, सबसे बेसिक जो बोला जाता है the Hindu newspaper आता है, वो पढ़ा करो, पढ़ोगे तो आराम से बनेगा। आर्टिकल्स पढ़ो, ठीक है, आर्टिकल्स पढ़ो, डेली बेसिस पे पढ़ो, और अपना कंप्रहेंशन एबिलिटी को जो है, समझने की एबिलिटी को जो है उसको बढ़ाओ, उसको बिल्ड करो, बनाने की कोशिश करो। ऐसे क्या होगा, जब आप रीड करोगे और आर्टिकल्स को बार बार पढ़ोगे, न्यूज़पेपर को बार बार पढ़ोगे, रीडिंग हैबिट को जो है आप बढ़ाओगे, तो आपका कंप्रहेंशन एबिलिटी जो है वो और अच्छी तरीके से बिल्ड होगा। और उसके बाद क्या करना है, प्रैक्टिस करो, आराम से प्रैक्टिस करो, पढ़ो। प्रैक्टिस कैसे करना है, प्रैक्टिस कैसे करना है, तो प्रीवियस क्वेश्चंस जो हुए थे, जो पूछे गए थे, या बहुत सारे प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे आपको, ऑनलाइन भी मिल जाएंगे। और अभी तो मैं आपको इस प्लेलिस्ट में, ये जो आपका Reading comprehension प्लेलिस्ट में, इसमें आपसे मैं बहुत सारे आपके प्रैक्टिस सेट जो हैं वो आपसे मैं सॉल्व करवाने वाला हूँ। सो गाइज़, आप ये जो पॉइंट्स हैं इनको याद रखो, एंड इस पॉइंट के बेसिस पे ही हम लोग क्या करेंगे, आगे जो इस प्लेलिस्ट में जितने भी वीडियोस आएंगे, जितने भी आपके पैसेजेस हैं, उनको सॉल्व करेंगे। सो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे क्या करना है Reading comprehension का। सो चलिए मिलता हूँ अगले वीडियो में प्रैक्टिस सेट के साथ, और करते हैं बहुत सारा प्रैक्टिस किसका, Reading comprehension का। तब तक के लिए ख्याल रखें, टेक केयर।